नमिश्कार आप देख रहे हैं नेक्स रे न्यूस पॉलिटिकल बाइट मैं हूँ आपके साथ अकास ट्रिवी दिए अगामी लोगसभाद चुनाव को लेकर चिराग पासवान ने अब अपनी बात मुखरता से रखना सुरू कर दिया है पता देगी जिस परकार से एंडिये में आर रहकर चिराग पासवान ने बड़ी उमीदे लगाई थी कि उनको एक बड़ा पत दिया जाएगा लेकिन वो होता नजर में आया और यहां पर चिराग पासवान को कहीं न कहीं बीजेपी ने नदारब किया जिसके बाद चिराग प चिराग पासवान ने साब तोर पर बीजेपी को लेकर तमाम बड़ी बाते कह दी और और यह बता दिया कि लोग सबाद चुनाओं से पहले जीतना ना जीतना किस के हाथ पर है क्या कुछ कहा चिराग पासवान यार सुनिए जरा अब कौन थके हुए थे, कौन नहीं थे, कौन किस से काम करवा पाया, नहीं करवा पाया, जादा समय नहीं है, चुनाओ अब लगबग सर पर ही है, इन तमाम बातों का आंकलन इन चुनाओ में हो जाएगा, जनता से बड़ा तो और कोई नहीं है इन बातों का फैसला लेने के ले तो सबस्ब्सक्राइब कुछ सब्सक्राइब कक्राइब तो दरशकों यहां पर चिरांग पासवान ने लोग सभा चुनाओं से पहले बड़ा बयान दे दिया, जुसके बाद अटकले लगने लगी कि अब चिराग पासवान किधर जाएंगे, क्या BJP के तरफ से चिराग पासवान को कोई बड़ा पत मल सकता है, और क्या RJD अब चिराग पासवान को अपने साथ रख लेगी, क्योंकि लागातार देखा गया कि च सांसद को अपने साथ नहीं साथ ना चाहती, क्योंकि यहां पर चिराग पासवान अकेलिये के अपनी सीट से सांसद विधाय करो, ना ही उनके पास कोई विधाय दले, तो ऐसे मिची पासवान अगर किसी पार्टी में जाते हैं, तो उस पार्टी को कुछ खासा फाइदा न पर लोग सभाद चुनाओं से पहले और जेडी का दामन थाम लेंगे और क्या ते जस्वी यादव की सियात्रा में चिराग पास्वान अपना बड़ा समर्थन देगे। फ्लाल के लिए देज दुनिया की तमाम का प्रोसी जुट रहने के लाप देख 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 रहे निक्स्वान यूज पॉलिटकल बाइट